Guys welcome back to my channel this is your Neeru ma'am और आज हम Class 11 का सेकंड चैप्टर आगे बढ़ाने जा रहे हैं। लास्ट वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा। लास्ट वीडियो नहीं देखेंगे तो आगे का समझ नहीं आएगा। लास्ट वीडियो में हमने रदरफोर्ड का अल्फ़ा कण प्रकीर्णन प्रयोग किया था, जिससे नाभिक की खोज हुई थी। तो जब नाभिक की खोज हो गई, उसके बाद रदरफोर्ड ने अपना न्यूक्लियर एटॉमिक मॉडल दिया, न्यूक्लियर अपना नाभिकीय परमाणु मॉडल दिया। तो आज हम रदरफोर्ड का न्यूक्लियर एटॉमिक मॉडल या फिर नाभिकीय एटॉमिक मॉडल, परमाणु मॉडल पढ़ने जा रहे हैं। इसके लिए लास्ट वाली वीडियो ज़रूर देखिए। जब तक नाभिक की खोज समझ में नहीं आएगी तब तक उसका परमाणु मॉडल भी समझ में नहीं आएगा, इसलिए पीछे वाली वीडियोस को ज़रूर देखिए, वरना आगे का कुछ भी समझ में नहीं आएगा। वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है रदरफोर्ड्स न्यूक्लियर मॉडल। रदरफोर्ड ने जो अपना न्यूक्लियर एटॉमिक मॉडल दिया है, परमाणु मॉडल दिया है, आज हम उसके बारे में पढ़ने वाले हैं। तो रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल आपसे ये कहता है कि अल्फा कण प्रकीर्णन प्रयोग के आधार पर रदरफोर्ड ने परमाणु का नाभिकीय मॉडल दिया। इसके लिए आपको अल्फा कण प्रकीर्णन प्रयोग पढ़ना पड़ेगा, जो मेरी लास्ट वीडियो में है, तो उसको ध्यान से पढ़िए। तो अल्फा कण प्रकीर्णन प्रयोग के आधार पर रदरफोर्ड ने नाभिकीय मॉडल प्रस्तुत किया और उसने क्या कहा, उसने पहला पहली पॉइंट ये कहा उसने कि परमाणु जो है वो अति सूक्ष्म है, परमाणु बहुत छोटा है। ये आपको थॉमसन ने भी बताया था कि परमाणु बहुत छोटा है, गोलाकार है, विद्युत उदासीन कण है। विद्युत उदासीन तो है क्योंकि पॉजिटिव और नेगेटिव पोर्शन बराबर हो गए। जब पॉजिटिव और नेगेटिव पोर्शन बराबर है तो वो ये कैसा हो जाता है, विद्युत उदासीन है, जो दो भागों से निर्मित है। कितने भागों से निर्मित है ये? दो भागों से। कौन कौन सा? धनावेशित नाभिक और नाभिक के बाहर का रिक्त स्थान जिसमें इलेक्ट्रॉन वृत्ताकार कक्षाओं में चक्कर लगाते हैं। थोड़ा डायग्राम डायग्राम से समझ लेते हैं। डायग्राम से इसने ये बोला है कि एक तो धनावेशित नाभिक जो कि इसके बीचों बीच है, जो कि धनावेशित है, और एक नाभिक के चारों ओर वृत्ताकार कक्षाएं जहां पर इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते रहते हैं। ये हो गया आपका नाभिक और ये हो गई आपकी बाहर की तरफ वृत्ताकार कक्षाएं। ठीक है, तो परमाणु के अंदर दो चीज़ें हैं, एक तो नाभिक है बीचों बीच जो कि धनावेशित है, और बाहर की तरफ वृत्ताकार कक्षाएं जिसमें इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं। ठीक, ये दो पॉइंट्स हो गए। आगे, परमाणु का कुल धनावेश व लगभग समस्त द्रव्यमान परमाणु के केंद्र में एक अति सूक्ष्म भाग में है। परमाणु का सारा धनावेश और या हम कहें कि लगभग सारा द्रव्यमान, उसका सारा भार जो है वो परमाणु के केंद्र में एक अति सूक्ष्म भाग में स्थित है, जिसे हम परमाणु का नाभिक कहते हैं। नाभिक सबको समझ में आ गया, बीचों बीच क्या है नाभिक, ये कैसा है धनावेशित, इसके चारों तरफ क्या है वृत्ताकार कक्षाएं जिनमें इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते रहते हैं। ये क्या है धनावेशित नाभिक और इसी के अंदर सारा द्रव्यमान उपस्थित है। ठीक है, इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाने से, इलेक्ट्रॉन के चक्कर लगाने से उत्पन्न अपकेंद्र बल इनके तथा नाभिक के बीच आकर्षण बल को संतुलित करता है, जिससे ये नाभिक पर गिरते नहीं है। देखो, अब ये नाभिक है, इसके चारों तरफ वृत्ताकार कक्षाएं हैं, तो जब इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों तरफ चक्कर लगाएंगे तो क्या कभी इनका बैलेंस बेकार नहीं होगा और क्या कभी ये इसके ऊपर गिर नहीं जाएंगे फिर? और जब इसके ऊपर गिर जाएंगे तो फिर परमाणु का जो अस्तित्व है वो तो ख़त्म हो जाएगा। तो उसने बताया कि ऐसा इसलिए नहीं होता क्योंकि जितना ये पॉजिटिव के होने की वजह से जितना ये आकर्षण बल लगाता है उतना ही इलेक्ट्रॉन प्रतिकर्षण बल भी लगाते हैं, क्योंकि यहाँ पर पॉजिटिव और नेगेटिव बराबर है। अगर पॉजिटिव ज़्यादा होता तो फिर ये क्या करता है, इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींच लेता और फिर जो ये बाहर वाली कक्षा है वो इसके ऊपर गिर जाती। थोड़ा साफ सा समझते हैं, ये देखो ये धनावेशित नाभिक और ये चारों तरफ वृत्ताकार कक्षाएं। अगर पॉजिटिव पोर्शन ज़्यादा होता और नेगेटिव पोर्शन कम होता तो क्या होता, ये जो नाभिक है वो इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ खींच लेता, खींच लेता, ये जो शेल है वो इसके ऊपर आकर गिर जाती, गिर जाती और परमाणु का अस्तित्व खत्म हो जाता और परमाणु हो जाता खत्म। लेकिन क्योंकि पॉजिटिव पोर्शन और नेगेटिव पोर्शन बराबर है तो जितना पॉजिटिव पोर्शन आकर्षण बल लगाते हैं उतना ये इसकी तरफ प्रतिकर्षण बल भी लगाते हैं। अगर वो एक रस्सी वाला खेल देखते हैं ना हम, जिसमें काफ़ी सारे लोग लगे होते हैं, अगर दोनों तरफ बराबर बराबर वेट के लोग हैं तो क्या ये रस्सी से कभी डिसाइड होगा कि इधर जाना है या फिर इधर जाना है? या फिर हम दो बाट दो तराजू वाले जो चीज़ें देखते हैं उसमें अगर एक तरफ पाँच सौ ग्राम रखा हुआ है और इधर पाँच सौ ग्राम हमने कोई भी सामान रख दिया है तो ये जो होंगे वो बराबर हो जाएंगे या फिर ये एक तरफ ज़्यादा एक तरफ कम रहेंगे? ये दो, एक दोनों तरफ बराबर हो जाएंगे क्योंकि दोनों तरफ वेट बराबर है। तो इसी तरीके से पॉजिटिव और नेगेटिव पोर्शन बराबर होने की वजह से जो ये परमाणु है वो बराबर है, इसका अस्तित्व बना हुआ है, बीच में नाभिक और चारों तरफ वृत्ताकार कक्षाएं, इजीली इलेक्ट्रॉन उसके अंदर चक्कर लगाते रहते हैं। आगे परमाणु में इलेक्ट्रॉन की संख्या नाभिक में उपस्थित प्रोटॉनों की संख्या के बराबर है। ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि प्रोटॉन जितने हैं उतने ही इलेक्ट्रॉन हैं, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या बराबर है, धनावेशित और ऋणावेश की संख्या बराबर है, इसीलिए तो नाभिक का अस्तित्व है। आगे ये आपको यहाँ पर हमने डायग्राम के थ्रू समझाया है कि बीचों बीच धनावेशित भाग होता है जिसे आप नाभिक कहते हैं, उसके चारों तरफ ये इस तरीके से वृत्ताकार कक्षाएं होती हैं जिनमें ये इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं। ये आपका न्यूक्लियस है, धनावेशित भाग, और ये आपके इलेक्ट्रॉन्स हैं। ठीक, ये भी इस तरीके से भी समझ सकते हैं कि बीच में क्या होता है, धनावेशित भाग होता है, नाभिक होता है, और उसके बाद यहाँ पर क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स होते हैं जो चक्कर लगाते रहते हैं वृत्ताकार कक्षाओं में। I hope सबको समझ आ गया होगा। इसके बाद परमाणु, इसके रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल के कुछ दोष भी रह गए थे, उनको भी हम इसी में ख़त्म करते हैं, वरना अलग से एक इसके लिए स्पेशल वीडियो बनानी पड़ेगी। पहला क्वेश्चन इन्होंने किया था, मैक्सवेल ने किया था। तो इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो ऋणावेशित होते हैं, ठीक है, इलेक्ट्रॉन के ऊपर ऋणावेशित चार्ज था।
अच्छा, एक थ्योरी पढ़ी हमने मैक्सवेल की। मैक्सवेल ने ये कहा था कि जब भी किसी के ऊपर पॉजिटिव या नेगेटिव का चार्ज होता है, कोई भी विद्युत आवेशित होता है, तो वो त्वरित होता है। तो वो जब गति करता है तो वो त्वरित होता है। त्वरित का मतलब ये होता है कि वो ऊर्जा का विकिरण करेगा। इसका मतलब ये है कि जब नेगेटिव चार्ज वाले, नेगेटिव आवेशित वाले इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाएंगे तो चक्कर लगाने में वो अपनी ऊर्जा को, ऊर्जा का विकिरण करेंगे, मतलब उनकी ऊर्जा में कमी आएगी। और उनकी ऊर्जा में अगर कमी आएगी तो फिर एक टाइम पे तो ऐसा हो जाना चाहिए कि उनकी गति बिल्कुल ख़त्म हो जानी चाहिए, बिल्कुल कम हो जानी चाहिए। ऊर्जा की जब क्षति होगी, इसमें देखिए इलेक्ट्रॉन ऋणावेशित होते हैं। क्लार्क मैक्सवेल ने कहा कि गतिशील विद्युत आवेशित आवेश को अगर त्वरित किया जाता है तो ऊर्जा का विकिरण होता है। कि अगर आप किसी गतिशील विद्युत आवेश को त्वरित करते हैं, उसको चलाते हैं, तो ऊर्जा का विकिरण होता है। It means electron जब चक्कर लगाएंगे तब वैद्युत चुंबकीय विकिरण उत्सर्जित करेगा और ऊर्जा की उसके अंदर कमी आएगी और इलेक्ट्रॉन की गति जो होगी वो कम हो जाएगी, क्योंकि इलेक्ट्रॉन पे भी तो ऋणावेश है ना, तो वो भी त्वरित होगा, तो उसकी भी गति कम हो जानी चाहिए। कक्ष जो होगा वो छोटा होता चला जाएगा फिर, क्योंकि उसकी गति तो कम होती चली जाएगी, और अंत में इलेक्ट्रॉन नाभिक के ऊपर गिर जाएगा और परमाणु का स्थायित्व खत्म हो जाएगा। तो यह मॉडल इस बात की व्याख्या नहीं कर पाया, इस थ्योरी को समझा नहीं पाया कि अगर ऐसा नहीं होता है तो क्यों होता है। एक्चुअल में तो ऐसा नहीं होता, और उस समय पर भी समझ आ रहा था कि ऐसा नहीं होता है, लेकिन क्यों नहीं हो रहा है उसका रीज़न आपको रदरफोर्ड नहीं दे पाए थे। उसके बाद एक और क्वेश्चन था। क्वेश्चन ये था कि रदरफोर्ड ने बोला था कि इलेक्ट्रॉन वृत्ताकार कक्षाओं में चक्कर लगाते हैं, मतलब नाभिक के चारों ओर वृत्ताकार कक्षाएं संभव हैं, परंतु किन वृत्ताकार कक्षाओं में इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं? क्या सभी वृत्ताकार कक्षाओं में चक्कर लगाते हैं? क्या जितनी वृत्ताकार कक्षाएं होती हैं उन सभी में वृत्ताकार कक्षाओं में इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं? कितनी कक्षाएं होती हैं, उनका वेग कितना होता है, कक्षाओं की संख्या कितनी होती है, इन सब संबंध के बारे में रदरफोर्ड जानकारी नहीं दे पाए थे। उसके बाद एक और क्वेश्चन फिर से स्पेक्ट्रम वाली क्वेश्चन है कि यह मॉडल जो था वो रेखीय स्पेक्ट्रम की व्याख्या करने में असफल रहा था। स्पेक्ट्रम्स हम आगे पढ़ेंगे, आपको क्लियरली समझ आएगा कि एक्चुअल में स्पेक्ट्रम्स क्या होते हैं। यहाँ हम ये पढ़ सकते हैं कि रेखीय स्पेक्ट्रम्स की व्याख्या करने में असफल रहे थे। ये इस तरीके से मैंने आपको बनाकर इसका मॉडल दिखा दिया है कि बीच में न्यूक्लियस होता है, चारों तरफ वृत्ताकार कक्षाएं होती हैं जिसमें इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते रहते हैं। तो I hope आपको रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल समझ आया होगा। चैनल को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you.